आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें प्रश्न दिया हुआ है कि कॉलम एक में दी गई भौतिक मात्राओं का कॉलम दो में दिए गए उनके मात्रकों के साथ मिलान कीजिए। ये हमें कॉलम एक दे रखा है, ये हमें कॉलम दो दे रखा है, इनका हमें मिलान करना है। चलिए देखते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर कि हमारा जो है कॉलम ए ए जो है उसका मिलान क्या हो जाएगा, इसके बाद हमारा जो है कॉलम बी है, कॉलम बी उसका मिलान जो कि कैसे हो जाएगा, फिर कॉलम सी है, फिर इसके बाद जो कि कॉलम डी है। चलिए देखते हैं। देखिए अगर हम बात करें कॉलम ए जो है उसका मिलान जो है वो हो जाएगा प्रतिरोध जो कि दिया हुआ है, तो प्रतिरोध जो है ये मिलान हमारा जो कि किससे हो जाएगा, ए से। तो ए जो है प्रतिरोध जो कि ओम जो है उसका मिलान जो कि प्रतिरोध हम किसमें, ओम में जो है उसमें हम इसको मात्रक जो कि यूज करते हैं, तो ए जो है उसका मिलान हो जाएगा। चलिए अब बी की बात करें तो बी जो कि प्रतिरोधकता, इसका देखिए इसके सामने ही दिया हुआ है मिलान, तो ये हमारा जो बी है, बी का जो कि वोल्ट एम्पियर, ये हमारा जो कि यहाँ से दूसरा जो कि इससे इसका मिलान हो जाएगा। चलिए अब बात करते हैं हमारा चालकता ओम मीटर, ये इसका होता है, तो ये हमारा सामने ही इसके दिया हुआ है। चलिए इसके बाद हम विशिष्ट चालकत्व जो है उसकी अगर बात करें तो विशिष्ट चालकत्व जो है उसका होता है ओम इनवर्स मीटर इनवर्स। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये हमारा ओम इनवर्स मीटर इनवर्स विशिष्ट चालकत्व के लिए चालकता जो है ओम मीटर ये होता है और प्रतिरोध ओम। तो ये हम देख सकते हैं यहाँ से चारों के हमारे उसी के सामने चूंकि दे रखे हैं मात्रक, तो यहाँ से मिलान जो है उसी के सामने हमारा हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे विकल्प कौन सा सही दिया हुआ है, ए बी सी डी। देखिए ए का ए वन, बी का टू, सी का थ्री और डी का फोर, यानी कि यहाँ से आंसर अगर बात करें तो आंसर यहाँ से जो हो जाएगा वो हमारा देखिए आ जाएगा जो कि चौथा विकल्प। तो ये हमारा यहाँ से चौथा विकल्प इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो यहाँ से आंसर अगर हम देखें तो आंसर हम कह सकते हैं कि हमारा जो आ जाएगा वो आ जाएगा आंसर जो है यहाँ से तीसरा जो विकल्प दे रखा है, तो आंसर जो होगा वो तीसरा विकल्प जो हमें दिया हुआ है वो हमारा यहाँ से इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।